हिंदुस्तान न्यूज टुडे में आपका स्वागत है बड़ी खबर अलवर में जैपुर एसीबी की बड़ी कार्रवाई अलवर नगर परिशद में दो थेकेदार वा एक पारशद नरेंद्र मीना को 5,15,000 रुपे की रिश्वत लेते हुए पकड़ा अलवर नगर परिशद में ब्रश्टाचार का फिर बड़ा खुलासा हुआ है जैपुर भ्रश्टाचार निरोधक बयूरो की टीम ने नगर परिशद के पारशद नरेंद्र मीना वा दो थेकेदारों को 5,15,000 रुपे की रिश्वत के साथ पकड़ा है एसीबी की टीम नगर परिशद में कमिशनर के पास दस्तावेज चेक कर रही है नरेंद्र मीना प्रदेश के कैबिनेट मंत्री टीकाराम जूली के करीबी है एसीबी की टीम ने कुछ समय पहले अलवर नगर परिशद के सभापती बीना गुपता को 80,000 रुपे की रिश्वत लेते हुए उनके बेटे के साथ गिरफतार किया था उसके बाद एसीबी की यह दूसरी बड़ी कारवाई है अलवर नगर परिशद ब्रश्टाचार का अड़्डा बन चुकी है करोणों रुपे का खेल चल रहा है आम आदमी परेशान है तो पार्शदों के काम नहीं हो रही है पैसे में एक बार फिर से साबित हो चुका है कि अलवर नगर परिशद में पैसे का खेल चलता है एसीबी मुख्याले को पिछले दिनों यह सूचना प्राप्त हुई थी कि नगर परिशद अलवर के अंदर एनाइटी हुई है और उसके अंदर काफी सारे लोगों को इसके अंदर टेंडर दिये गए है और उसी के तहट जिन लोगों की निविदाएं खुली थी उन निविदा दिये जाने के करम में और उसके बाद में जो इनको वरक ओर्डर दिया जाना है उसके एवज के अंदर यहां के जो जनफरतिनी थी और जो लोग सेवक हैं वो पेसे की वसूली कर रहे थे और उसी करमें इनोंने कुछ तो पेसे निविदाएं जो जारी हुई है उसके करमें कठे किये हैं और आज हम सुरेंदर जी हमारे एडिसने स्वी स्वाई मादोपोर और हम लोगों की जो टीम थी मुख्याले की हम लोगों ने आज जो पारसद है नरेंदर जी मीना उनको पांच लाक पंदरा जार रुपे जो रिस्वत रासी दो ठेकेदार रमेश गुपता और दूसरे संजीव भारगों हैं उन लोगों ने इकठे किये और इकठे करने की जो हमारे बाद जो सूचना ही थी उसके आधार पे आधार तीनों लोगों को गिर्दार किया जा रहा है इसके अलावा अन्ने लोग जिनकी भूमिकाएं हैं उनकी जांच करके उनके बाद में कारवे किया